लोकसभा चुनाव 2024 में तमाम कोशिशों के बाद भी राष्ट्रीय जनता दल उम्मीद के अनुसार सफल नहीं हो पाई। पार्टी को उम्मीद थी कि चुनाव परिणाम में बिहार में उसे कम से कम 10 से 12 सीटें मिलेंगी। महंगाई, रोजगार, नौकरी जैसे मुद्दों के साथ मैदान में डटे tejashwi yadav ने पार्टी और महागठबंधन की जीत के लिए मेहनत भी खूब की। लगातार दो महीने भीषण गर्मी में एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में पसीना बहाते रहे, बावजूद जनता ने राजद को चार सीटों पर समेट दिया। चार का यह आंकड़ा बीते पंद्रह वर्षों से पार्टी के साथ साए की तरह चल रहा है और पीछा नहीं छोड़ रहा। पार्टी के अंदर भी इस बात की चर्चा है कि पार्टी ने थोड़ी उदारता दिखाई होती और प्रत्याशी चयन में सावधानी रखी होती तो इस चुनाव में चार के फेर से बाहर जरूर आ जाते। राष्ट्रीय जनता दल का गठन होने के बाद वर्ष 2004 में पहली बार पार्टी ने लोकसभा की 22 सीटों पर जीत दर्ज कराई थी और लालू प्रसाद यादव किंग मेकर बनकर उभरे थे। उन्हें यूपीए सरकार में रेल मंत्रालय जैसा पद मिला, परंतु राजद का यह स्वर्णिम दौर ज्यादा दिनों तक नहीं टिका। 2009 का लोकसभा चुनाव आते आते राजद की जमीन कमजोर हो चुकी थी। राजद और कांग्रेस की दोस्ती भी टूट गई। 2009 के चुनाव में लालू प्रसाद की राजद और रामविलास पासवान की लोक जनशक्ति पार्टी ने मिलकर चुनाव लड़ा, लेकिन 28 सीटों पर लड़ने के बाद भी राजद को सिर्फ चार सीटों पर जीत हासिल हो पाई। पार्टी में चार का फेर यहीं से प्रारंभ हुआ। इसके अगली बार 2014 में lalu yadav की राजद ने कांग्रेस और राष्ट्रवादी कांग्रेस से मिलकर चुनाव लड़ा। जदयू भी एनडीए से अलग थी, उसने भी अकेले चुनाव लड़ा। मोदी की पहली लहर में हुए इस चुनाव में एक बार फिर राजद महज चार सीटों पर सिमट गई। मधेपुरा, अररिया, भागलपुर और बांका सीटें ही उसकी झोली में आईं। लेकिन 2019 का दौर राजद के लिए सबसे बुरा दौर और सबसे मुश्किल दौर था। 2019 के लोकसभा चुनाव में एक बार फिर मोदी मैजिक चला और महागठबंधन में शामिल कांग्रेस ने ही अपना खाता खोला। राजद जैसा बड़ा क्षेत्रीय दल शून्य पर सिमट गया, जबकि एनडीए का प्रदर्शन शानदार रहा और उसे बिहार में उनचालीस सीटें मिली। अब संपन्न हुए 2024 के लोकसभा चुनाव में एक बार फिर राजद चार के फेर से बाहर नहीं आ पाया है। राजद को इस चुनाव में 26 सीटों पर लड़ने का मौका मिला, लेकिन अंतिम समय में उसने तीन सीटें वीआईपी को सौंप दी। राजद ने 23 सीटों पर चुनाव लड़ा, लेकिन यहां भी पार्टी मात्र चार सीट पर ही जीत प्राप्त कर पाई। चार का फेर यहां भी उस पर भारी रहा। जो सीटें उसने जीती उसमें पाटलिपुत्र, बक्सर, जहानाबाद और औरंगाबाद की सीट शामिल है। हालांकि पार्टी के अंदर सीट बंटवारे में उदारता न दिखाने को लेकर दबी जुबान में चर्चा जोरों पर है। पार्टी के कुछ वरिष्ठ नेता भी दबी जुबान में कहते हैं कि पार्टी और चार सीट आसानी से जीत सकती थी। जिन सीटों को लेकर चर्चा है उसमें पहले नंबर पर पूर्णिया है, तो इसके बाद नंबर आता है वैशाली का, फिर सिवान और नवादा की सीटों का। राजनीतिक विश्लेषक भी मानते हैं कि इन सीटों के लिए पार्टी से कई उम्मीदवारों ने दावा किया, लेकिन राजद प्रमुख लालू प्रसाद यादव और tejashwi yadav के आगे किसी का जोर नहीं चला। अगर इन चारों सीटों पर पार्टी ने थोड़ी और उदारता दिखाई होती तो पार्टी के सांसद चार से बढ़कर आठ होते और बीते पंद्रह वर्षों से जो चार का फेर लगा है उससे भी पार्टी को मुक्ति मिल जाती।